गुड मॉर्निंग सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम Kalpana Chhetri. आज हम बात करते हैं बिज़नेस के बारे में, ट्रेडिशनल बिज़नेस और network marketing के बारे में। ट्रेडिशनल बिज़नेस की अगर हम बात करें तो वहाँ पे आ, पैसा लगाना पड़ता है, इन्वेस्ट करना पड़ता है, है ना। एक अगर छोटी सी बुटीक की भी अगर मैं बात करूँ तो जगह है ना, शॉप होनी चाहिए और उसमें काफ़ी सारा सामान, बहुत सारी चीज़ें जो उसमें इन्वेस्ट करना पड़ता है, पैसा लगाना पड़ता है। छः सात लाख लगाने के बाद भी जहाँ पर गारंटी ना हो कि पक्का इनकम होगी ही होगी, हम वहाँ पे सक्सेस होंगे ही होंगे, है ना, रिस्क भी है। अगर हम दूसरी तरफ network marketing की बात करें तो वहाँ पे हमें कोई इन्वेस्ट करना नहीं पड़ता, पैसा लगाना नहीं पड़ता, ना आपको ऑफिस बनाना पड़ता है, ना आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कोई खर्चा करना पड़ता है। सब कुछ आ, बनाया सेट होता है जिसमें आप अपना अपने आप को सीख के सीखते हुए पैसा कमा सकते हैं, है ना। एक तो ये मुझे डिफरेंस बहुत अच्छा लगा। दूसरा अगर हम बात करें तो ट्रेडिशनल बिजनेस में जैसे आप कुछ आ, सामान लेने जाते हैं, है ना, तो जाते हैं तो आप सामान लेते हैं, वहाँ पे थोड़ा सा आ, दोनों में डिफरेंस क्या है, वहाँ पे कन्विंस किया जाता है। जैसे हम साड़ी की शॉप में जाते हैं, लेडीज़ हम सब बोलते हैं दीदी जी, भाभी जी, आंटी, मैम आप आइए, साड़ी देखिए, बैठिए बैठिए बैठिए, चाय पियेंगे, पानी पियेंगे, क्या पियेंगे, कन्विंस करना पड़ता है, नो डाउट, है ना। और हम पचास साठ साड़ी कई बार खुलवाने के बाद भी कहते हैं कि भैया हम बाद में आके लेंगे, ऐसे कुछ होता है। दूसरी तरफ अगर हम network marketing की बात करें तो यहाँ पे कन्विंस की ज़रूरत नहीं होती, यहाँ पे कनेक्ट होना पड़ता है, है ना। आप जिसको आप जानते हैं, उनसे सुनते हैं, उनको जानते हैं, उनसे मिलते हैं और अपना सब कुछ कंपनी का प्रोफाइल, प्लान, प्रेजेंटेशन बताते हैं, प्रोडक्ट की जानकारी देते हैं और आप उनसे एक कनेक्ट होके बिजनेस करते हैं। वहाँ आपको कन्विंस करना नहीं पड़ता। दोनों में ये बहुत गहरी डिफरेंस है। कहने को आ, गलती करते हैं हम, शुरुआत में मैंने भी कन्विंस किया, है ना, लेकिन पता चला कि network marketing ऐसा बिजनेस है जहाँ पे कनेक्ट होना ज़्यादा ज़रूरी है। कन्विंस तो ट्रेडिशनल मार्केट में होता है और network marketing में हम अपनी जितना सीखा हुआ एजुकेशन होता है, जो हमारी कंपनी का जो भी कुछ है वो उनको बताना होता है और मीटिंग करनी होती है। और जो है आपका जो प्रोडक्ट है वो तो बाय प्रोडक्ट है ही कि वो तो लेना ही है, है ना। लेकिन आ, सबसे मेन बात ये है कि बड़ा अच्छा लगता है, जगह जगह मीटिंग होती है, जगह जगह दुकान हो सकती है, जितनी आपकी मीटिंग आप खुद करते हैं और आपकी टीम करती है तो बाय प्रोडक्ट आप बिज़नेस तो होना ही है। तो दोनों बिज़नेस में बहुत अच्छा मुझे डिफरेंस लगा और मुझे लगा कि मुझे शेयर करना चाहिए। और आने वाले टाइम पे आप समझ सकते हैं कि network network marketing का क्या स्कोप है, क्या ज़बरदस्त है। आजकल सब सुनने को तैयार है network marketing बिज़नेस और यहाँ पर सक्सेस हो रहे हैं लोग, देखा है हमने और कर रहे हैं हम। तो wish you well, thank you so much.